ओके, तो आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे सॉफ्टवेयर, एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में अगर आप उसे Excel के साथ में और सीख लेते हैं तो आपकी सैलरी जस्ट डबल हो सकती है। मैं बात करने वाला हूं Power BI के बारे में, और Power BI एक ऐसी एप्लीकेशन है जिसके बारे में अगर आप Excel के साथ में जानकारी ले लेते हैं तो वाकई में आपको अपने ऑफिस में और भी ज़्यादा बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। इसके लिए मैंने आमंत्रित किया है अपने चैनल पे टीच टू ईच चैनल के फाउंडर आशीष जी को। आशीष काफ़ी समय से Power BI और विजुअल बेसिक के बारे में अपने चैनल पर जानकारी दे रहे हैं। ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, यहाँ पर Power BI के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके चैनल का लिंक है, वहां से जाके सब्सक्राइब कीजिएगा।
सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशीष रावत और मेरे चैनल का नाम है टीच टू ईच, जहां पे मैं एसक्यूएल, Power BI और एसक्यूएल से रिलेटेड डेटा सिखाता हूं। सबसे पहले मैं अभिमन्यु जी को thanks बोलना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने मुझे इस चैनल पे आने का और आप सभी लोगों से जुड़ने का मौका दिया है। तो देखिए, आज हम जैसे कि बात करने वाले हैं कि Power BI को हम कैसे सीख सकते हैं, उससे पहले सवाल ये उठता है कि Excel Users को Power BI क्यों सीखना चाहिए, Excel Users के लिए Power BI कितना बेनिफिशियल हो सकता है। तो देखिए, Excel से जुड़ी अगर मैं जॉब की बात करूं तो मैं इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड करता हूं। सबसे पहली है MIS, जिसे हम कहते हैं मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। देखिए, इसकी जो एवरेज सैलरी होती है वो 15 से 20 हजार होती है। दूसरा लेवल होता है डेटाबेस एनालिस्ट या बिजनेस एनालिस्ट कहिए। देखिए, इनकी जो एवरेज सैलरी है वो है 30 से चालीस हजार। और उसके बाद अगर थर्ड लेवल की बात करें तो वो होता है डेटा साइंस का लेवल, जहां पे आपकी सैलरी 70 से अस्सी हजार होती है। अब आप सोचेंगे कि जो डेटाबेस है और जो डेटा साइंस वाले लोग हैं, इनकी सैलरी MIS से इतनी ज्यादा क्यों है? देखिए, MIS में सैलरी इतनी कम क्यों होती है, मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूं। देखिए, MIS job वाले जो बंदे होते हैं इन्हें सिर्फ और सिर्फ Excel यूज करना आता है। अब देखिए, Excel में सैलरी इतनी कम इसलिए है क्योंकि अगर हम पांच साल पहले बात करें तो Excel यूज करना बहुत कम लोगों को आता था। उस टाइम पे जो कंपटीशन था वो बहुत कम था। लेकिन आज की डेट में मैं कहूँ जो भी प्रोफेशनल वर्क करता है उन्हें थोड़ा बहुत या बहुत अच्छा Excel यूज तो करना आता ही है। जहां पे भी कंपटीशन ज्यादा होता है वहां पे सैलरी कम हो जाती है। अब अगर बात करूं डेटाबेस एनालिस्ट या डेटा साइंस की, वहां पे सैलरी इतनी ज्यादा क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि वो लोग Excel के साथ साथ अपनी पकड़ किन्हीं और एप्लीकेशंस में भी बनाते हैं जो कि डेटा में यूज होती है। अब देखिए, ज्यादा सैलरी पाने के लिए या Excel से आगे बढ़ने के लिए आपको क्या सीखना चाहिए? देखिए, आपको जो कॉम्बिनेशन होना चाहिए वो तीन चीजों का होना चाहिए। सबसे पहले एक बेसिक डेटा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो कि आपको आता है माइक्रोसॉफ्ट Excel, ये सभी लोग यूज करते हैं और सभी के कंप्यूटर में होता है, तो यहां पे आपको एक पड़ाव तो आता है। दूसरी चीज होती है कनेक्टिविटी या डेटा फैचिंग के लिए किसी भी लैंग्वेज का आना, जो कि एसक्यूएल हो सकती है या उसके अलावा और भी सारी हो सकती है। थर्ड चीज होती है डेटा विजुअलाइजेशन टूल। देखिए मार्केट में अब तीन सालों से डेटा विजुअलाइजेशन टूल का बहुत ज्यादा नाम हो रहा है, तो आपको किसी भी एक डेटा विजुअल पे अपनी पकड़ बनानी होगी। अभी जो टॉप पे डेटा विजुअलाइजेशन टूल चल रहे हैं वो है Power BI, टैबल्यू, अल्ट्रिक्स या क्लिक व्यू। तो देखिए हमने ये जाना है कि एक्सेल के साथ साथ Power BI आपको क्यों आना चाहिए। अब हम जानते हैं कि जो ये Power BI है ये है क्या। देखिए माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाया गया ये एक उनका प्रोडक्ट है जिसे हम Power BI कहते हैं। सो Power BI के अलग अलग टाइप्स भी हैं, लेकिन मैं आपको आसान शब्दों में अगर बताऊं तो आप दो चीज समझिए कि एक होता है Power BI desktop और एक होता है Power BI dot com, जिसे आप सर्वर कह सकते हैं। देखिए Power BI desktop इसलिए बनाया गया है कि आप इसे ऑफलाइन भी यूज कर सकते हैं, इसको सिर्फ डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। और Power BI dot com जो होता है ये आप क्या करते हैं, Power BI desktop में बनाई गई फाइल को यहाँ पे पब्लिश करते हैं, जिससे कि सभी लोग इस रिपोर्ट को देख सकें। अब Power BI रिपोर्ट बनाने से Power BI सर्वर तक उस रिपोर्ट पहुंचाने को या पब्लिश करने का ही ये पूरा प्रोसेस हमें सीखना है। और इस टॉपिक में हम Power BI desktop के बारे में सीखेंगे। तो Power BI desktop है क्या? देखिए Power BI desktop एक डेटा विजुअलाइजेशन टूल है। देखिए विजुअलाइजेशन का हम बात करें तो एक दृश्य, यानी कि हम अपने डेटा को इसमें अलग-अलग इमेजेस के साथ, अलग-अलग विजुअल्स के साथ दिखाते हैं। अब आप कहेंगे कि ये चीज तो हम एक्सेल में भी करते हैं। देखिए सबसे पहले तो एक्सेल में इतने विजुअल्स अवेलेबल नहीं होते हैं और इतने शार्प और इतने इंटरेस्टिंग विजुअल नहीं होते हैं। दूसरी बात, Power BI में इतने सारे जो डेटा सोर्स हैं उनसे कनेक्टिविटी आसानी से हो जाती है। देखिए डेटा सोर्स मतलब कि डेटा का स्रोत, यानी कि डेटा कहां से आ रहा है। जैसे आपको एक फाइल बनाते हैं एक्सेल की तो वो सेव हो गया, तो डेटा सोर्स हमारा एक्सेल है। तो इसी तरीके से अलग-अलग डेटा सोर्स होते हैं, जैसे एक्सेल या आप कह सकते हैं नोटपैड या आप कह सकते हैं वेब, जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट कॉम कोई भी वेबसाइट होती है, या आपका डेटा ओरेकल में हो सकता है। उन सभी से आप डेटा को कनेक्ट करके यहाँ पे आसानी से ला सकते हैं, यानी कि आपको कोई भी टाइप करने की जरूरत नहीं है। इजीली आप वहां से सेलेक्ट करें फाइल और यहाँ पे हो जाएगी वो इंपोर्ट, और उसके बाद आप डेटा का कोई भी विजुअल बना सकते हैं। तो ये हो गया Power BI क्या है। अब बात आती है कि Power BI को सीखना क्या है, इसमें किस किस तरीके के स्टेप्स आते हैं। तो देखिए अगर मैं स्टेप्स की बात करूं तो सबसे पहली बात तो यह है कि लोगों के पास ये डाउनलोड भी नहीं हुआ होता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इसे डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। उसके बाद हम सीखेंगे कि Power BI की स्क्रीन में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है। Then हम Power BI query editor की तरफ मूव करेंगे, कुछ छोटे-छोटे डेस्क फॉर्मूले सीखेंगे, विजुअल्स को उसमें डालना सीखेंगे, उसकी फॉर्मेटिंग सीखेंगे और अंत में हम सीखेंगे कि इस रिपोर्ट को हम पब्लिश कैसे कर सकते हैं। तो इस पूरे प्रोसेस को सीखने के लिए जुड़े रहिए इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को।
तो देखिए सबसे पहले आपने इसके लिए क्या करना है, आपने अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। जो भी आपका ब्राउज़र, वो फायरफॉक्स हो सकता है या उसके अलावा कोई भी। इसे ओपन करने के बाद आपने लिखना है Power BI desktop download. ये देखिए मैं इस पर एंटर मारता हूँ। इसके बाद जो पहली वेबसाइट खुल के आ रही है वो देखिए माइक्रोसॉफ्ट के थ्रू है। तो आपने इस लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको इसके अलग-अलग टूल्स दिखाई देंगे, जैसे कि Power BI desktop है, मोबाइल है ऑन प्रीमिसेस गेटवे है या Power BI report server और Power BI report builder है। लेकिन हमने डाउनलोड करना है डेस्कटॉप जो कि एकदम फ्री है। तो देखिए आप डाउनलोड पे क्लिक ना करें, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप क्लिक करें एडवांस डाउनलोड ऑप्शन पे। इसको क्लिक करने का फ़ायदा ये है कि यहाँ पे आपको जो फाइल होती है वो दिखती है कि वो कौन से बिट की है। ओके, ये देखिए, इसके बाद आप नीचे अपनी सिस्टम रिक्वायरमेंट पढ़ लीजिए, आपको बताता है कि आपको कितनी सिस्टम की रिक्वायरमेंट चाहिए जिससे आपका Power BI desktop बेहतर काम करेगा। और यहाँ से आपने लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, फिलहाल हम इसको इंग्लिश रहने देते हैं और डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। देखिए डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे आया है choose the download you want. जो पहली फाइल है उसमें 64 मेंशन है और नीचे वाली में नहीं है। इसका मतलब है जो नीचे वाली है वो 32 बिट विंडोज़ के लिए है, ऊपर वाली 64 के लिए। अगर आपके पीसी की विंडो 32 बिट है तो आपने इस पर चेक करना है और नेक्स्ट कर देना है। देखिए मेरा 64 बिट है तो मैं 64 वाले पे चेक करता हूँ और इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। इसके बाद आपने कुछ नहीं करना, ऑटोमेटिकली आपकी जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। देखिए नीचे डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो देखिए ये थोड़ा टाइम लेगा इंस्टॉल होने में क्योंकि ये 289 MB है। अभी हमने देखा है कि हम इसको किस स्टेप को फॉलो करते हुए डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन अब हम देखेंगे कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो हम इसको स्किप करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं डाउनलोड हो चुका है। चलिए इस फाइल को ओपन करते हैं डबल क्लिक करके। अब हम इसका इंस्टॉलेशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, हम इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। Then हम करते हैं येस। अब हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और I accept the term in licence agreement को चेक करते हैं। Then करते हैं नेक्स्ट, फिर से नेक्स्ट करते हैं। और यहाँ पे देखिए क्रिएट अ डेस्कटॉप शॉर्टकट, अगर आपको चाहिए एक शॉर्टकट आइकन तो आप इसको चेक कर देंगे, वरना इसको अनचेक भी कर सकते हैं। मैं चेक करता हूँ और इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ। अब इसकी जो इंस्टॉलेशन है वो स्टार्ट हो चुकी है। ये लेगी आपका थोड़ा सा टाइम। तो ये हो गया हमारा इंस्टॉलेशन भी कंप्लीट। हम इस पे करते हैं फिनिश और देखिए ये हमारा आइकन भी आ गया है। अब अपने आप ये लॉन्च करेगा Power BI desktop की स्क्रीन। देखिए जब ये पहली बार ओपन होगा तो ये काफ़ी टाइम ले लेता है, तो आप परेशान ना हो कि ये इतना टाइम क्यों ले रहा है, आप इसको होने दें। तो देखिए ये हमारी ओपन हो गई है Power BI desktop की स्क्रीन और इसके ऊपर एक डायलॉग बॉक्स आया है जहां पे ये कह रहा है कि आप साइन इन करें। तो देखिए साइन इन करने की जरूरत हमें तब पड़ती है जब हम कोई रिपोर्ट को पब्लिश करना चाहते हैं ऑनलाइन सर्विस में। तो फिलहाल हमें इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन आगे जब हम रिपोर्ट बनाना सीख जाएंगे तो हम इसे पब्लिश भी करेंगे और अकाउंट भी बनाना सीखेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में।
तो देखिए स्टेप वन में हमने सीखा इसे डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं, और अब बारी आती है स्टेप टू की, जिसमें हम सीखेंगे कि Power BI desktop का ओवरव्यू कैसा होता है, जिससे जब इसे आप ओपन करें तो आप इसके साथ फेमिलियर हो जाएं। तो चलिए देखते हैं किस किस तरीके के ऑप्शंस यहाँ पे मिलते हैं।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी Power BI desktop की विंडो यहाँ पे ओपन हो रखी है, तो हम जान लेते हैं कि इसके ओवरव्यू में क्या-क्या ऑप्शन हमें दिए गए हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे कुछ मेन्यूज आते हैं जो कि बेसिकली एक्सेल से रिलेटेड आपको दिखाई देंगे। देखिए सबसे पहले है फाइल मेन्यू, जहां पे आपको normal new, open, save, save as करने जैसे ऑप्शन दिखाई देते हैं और साथ में रिसेंट रिपोर्ट जो भी आपने ओपन करी है उनको आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके ओपन करा सकते हैं। उसके बाद आता है देखिए होम मेन्यू। यहाँ पे आपको ऐसे ऑप्शन दिए गए हैं जहां से आप किसी भी डेटा को अपना इंपोर्ट करा सकते हैं Power BI में। गेट डेटा के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं और अगर मैं देखूं यहाँ पे देखिए एक्सेल है हमारा सबसे पहले तो, उसके बाद एसक्यूएल सर्वर भी है, हमारा टेक्स्ट सीएसवी भी है, वेब भी है, यानी कि वेब से भी हम ले सकते हैं। और अगर मैं मोर पे क्लिक करूं तो आपको तमाम ऐसे सोर्सेज मिल जाएंगे जिसके अलावा शायद और कुछ होता ही नहीं है, सब के सब सोर्सेज यहाँ पे आ जाते हैं। देखिए यहाँ पे मैं अगर नीचे तक करूँ तो ये मोर देन 300 हैं। ओके, सो उसको देखेंगे बाद में, कैंसिल करते हैं इसे। उसके बाद यहाँ छोटे छोटे ऑप्शन दे रखे हैं गेट डेटा के अंदर के ही, जो कि ज़्यादा यूज होते हैं डेटा सोर्स से डेटा को इंपोर्ट करने में। इसके बाद देखिए ट्रांसफॉर्म डेटा जो कि पावर क्वेरी एडिटर को ओपन करता है, रिफ्रेश करना, और ये जो ऑप्शन है इन दोनों के ऑप्शन की मदद से हम यहाँ पे किसी भी डेक्स फंक्शन को यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इंसर्ट मेन्यू, जैसा कि इसका नाम है इंसर्ट, तो इंसर्ट करना हो अगर हमें कुछ, जैसे कि कोई नया विजुअल हो, कोई पेज हो, बटन हो, शेप हो, इस तरीके की चीज़ों को हम यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। Then हम मूव करते हैं मॉडलिंग टैब के अंदर। मॉडलिंग टैब में आप अगर देखेंगे तो इन सभी की मदद से हम यहाँ अपने टेक्स्ट फंक्शन को इंसर्ट करा सकते हैं। व्यू टैब में देखिए आप किसी भी विजुअल का यहाँ से एक ग्राफिक चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पेज व्यू में जाएंगे तो आप इसका साइज अलग-अलग कर सकते हैं। अगर आप फोन लेआउट में जाते हैं तो आप इसको फोन के अकॉर्डिंग विजुअल्स को सेट कर सकते हैं। साथ में ग्रिड लाइन जैसे है, जिससे लाइन अगर नहीं चाहिए तो आपको आप इसे अनचेक कर सकते हैं। इसके बाद हेल्प है, अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही तो अगर आप यहाँ पे क्लिक मारेंगे तो आप सीधा Microsoft Power BI की साइट पे चलेंगे, जहाँ पे उस चीज़ का आपको मतलब पता चल जाएगा। ठीक है, ये तो होगा हमारे मेन्यूज के बारे में चीज़ें कि कौन सी क्या होती है। अगर आप इस फील्ड की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे मैंने अभी एक टेबल इंसर्ट करा रखी है, इसको हम बाद में भी सीखेंगे, लेकिन जिस आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देने के लिए मैंने पहले से इंसर्ट करा रखी है। कोई भी टेबल अगर आप इंसर्ट कराएंगे तो वो आपको फील्ड में दिखेगी और अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो और सारे कॉलम खुल जाएंगे जो भी इसके अंदर होंगे। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिए गए हैं आपको विजुअल्स, ठीक है, इन्हीं विजुअल्स को आप इंसर्ट करा के यहाँ पे रिपोर्ट बनाते हैं। अगर मैं बात करूँ उसके नीचे तो जो भी आप विजुअल यहाँ पे ऐड करते हैं या जो पूरा पेज देख रहे हैं, अगर आप इसमें किसी भी तरीके की फॉर्मेटिंग चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर्मेट। इसके बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शन खुल जाएंगे जिनकी मदद से आप अपने विजुअल या पेज की फॉर्मेटिंग को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं, यहाँ पेज वन है। देखिए डिफॉल्ट में सिर्फ एक ही पेज होता है, अगर मैं प्लस पे क्लिक करूँ तो पेज टू आ जाएगा, पेज थ्री। तो देखिए एक जो रिपोर्ट होती है वो अलग-अलग पेजेस में हो सकती है, लेकिन डैशबोर्ड वो सिर्फ एक पेज पे ही होता है। अब बात करते हैं इन तीनों की। देखिए ये तीन व्यू बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर सबसे पहले व्यू की हम बात करें तो है रिपोर्ट व्यू। अब रिपोर्ट व्यू में क्या होता है, जो आप व्हाइट स्क्रीन देख रहे हैं यह है रिपोर्ट, जहां पे आप अपनी रिपोर्ट बनाते हैं विजुअल की मदद से। जो भी आप विजुअल यहाँ पे ऐड करेंगे, कोई टेबल, कोई चार्ट या किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन, वो हमारी रिपोर्ट बनती है और यहाँ रिपोर्ट व्यू में दिखाई देती है। अब बात करें इस डेटा व्यू की, देखिए मैं इस टेबल को सेलेक्ट करता हूँ और डेटा व्यू पे अगर जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे को ये दिखाई देगा कि इस टेबल में किस किस तरीके के कॉलम है। अब ये बता रहा है कि इस टेबल में ये पांच कॉलम है और इसके अंदर ये सारा डेटा है। तो जो डेटा व्यू होता है वो आपको बताता है कि जो भी टेबल इसके अंदर इंसर्ट की गई है उसमें किस तरीके का डेटा है। थर्ड व्यू आता है हमारा मॉडल व्यू, आप इसे कह सकते हैं रिलेशनशिप व्यू। अब देखिए यहाँ पे आपको टेबल सारी दिखाई देंगी। मेरे पास यहाँ पे सिर्फ एक ही टेबल है तो किसी भी तरीके का जो रिलेशन होता है वो आपको नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे एक से ज़्यादा टेबल होती तो आपको पता चलता कि रिलेशन कैसे क्रिएट होता है या किस तरीके का रिलेशन है। तो हम वापस चलते हैं अपनी रिपोर्ट व्यू में। तो देखिए ये है Power BI desktop का पूरा ओवरव्यू स्क्रीन।
तो अब बारी आती है स्टेप थ्री की, जिसमें हम देखेंगे कि डेटा को इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं। देखिए अगर आप कोई भी रिपोर्ट या डैशबोर्ड बनाने वाले हैं तो उसके लिए आपको डेटा की जरूरत होगी। तो इसमें हम अलग-अलग सोर्सेज से डेटा ला सकते हैं, ऑलमोस्ट सभी तरीकों से हम इसको डेटा को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए कुछ तरीके देखते हैं डेटा इंपोर्ट करने के।
तो अब हमें इंपोर्ट करना सीखना है, तो जो हमने पहले से एक टेबल डाल रखी थी उसे हम यहाँ से पहले डिलीट कर देते हैं। ओके, ये मुझसे पूछा है, मैंने इसे डिलीट कर। तो अब देखिए जो इंपोर्ट करने का आपका प्रोसेस होता है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। ओके, अब देखिए जो भी आप इंपोर्ट कराना चाहते हैं वो आप इस डेटा कैटेगरी की मदद से इंपोर्ट करा सकते हैं। यहाँ पे आप एक्सेल की शीट को इंपोर्ट करा सकते हैं, आप नेट से किसी डेटा को इंपोर्ट करा सकते हैं या आप खुद का डेटा भी एंटर करा सकते हैं। यहाँ पे तमाम ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए अगर आपको एक्सेल की फाइल को इंपोर्ट करानी है तो सबसे पहले Excel Users के लिए जो बहुत ज़रूरी है वो है एक्सेल फाइल। तो देखिए आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करके एक्सेल की फाइल को इंपोर्ट करा सकते हैं या आप गेट डेटा में जाएंगे, यहाँ से एक्सेल पे क्लिक कर सकते हैं। तो ये दोनों एक ही काम करते हैं। देखिए जब मैं इसको क्लिक करता हूँ तो ये मुझसे मांगता है कि आप किस फाइल को इंपोर्ट कराना चाहते हैं, तो मैं उस लोकेशन में जाऊंगा जो भी फाइल मेरे को इंपोर्ट करानी है। मान लीजिए मैं इस बिजनेस डेटा को इंपोर्ट कराना चाहता हूँ, मैंने इस पर डबल क्लिक करा। अब देखिए अब इसने कहा है कि जो भी वर्कबुक आपने एक्सेल की सेलेक्ट करी है उसमें ये तमाम अलग-अलग टेबल हैं, ठीक है। अब अगर आपको सारी इंपोर्ट करनी है तो आप सारी सेलेक्ट कीजिए, अगर आपको कुछ इंडिविजुअल सेलेक्ट करनी है तो आप इंडिविजुअल कीजिए। अब देखिए जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूं तो ये मुझे यहाँ पे प्रीव्यू दिखाएगा कि इस टेबल में किस तरीके का डेटा है। अब मैंने क्लोथ सेलेक्ट करा, मैंने फूड सेलेक्ट करा, मैंने मोबाइल सेलेक्ट करा, इसी तरीके से मैंने ये चार टेबल सेलेक्ट करी और इसने मेरे को दिखाया है कि इन तमाम टेबलों में इस तरीके का डेटा है। अब देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन है, कैंसिल को आप साइड कीजिए। अगर मैं लोड पे क्लिक करता हूं तो ये टेबल इंपोर्ट हो जाती है। अगर मैं ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करूं तो भी ये इंपोर्ट होती है, लेकिन पावर क्वेरी एडिटर ओपन होता है। लेकिन फिलहाल हम लोड पे क्लिक करते हैं। अब लोड होने के बाद यहाँ पे देखिए बता रहा है और यहाँ पे दिखा रहा है कि इनके बीच में अगर किसी तरीके का कनेक्शन होगा तो उसमें भी ये एक रिलेशनशिप बना देगा, अगर नहीं होगा तो उसको ऐसे ही रहने देगा। अब अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे पांच टेबल आ चुकी है और इन पांच टेबल को आप देखिए इनके अंदर क्या-क्या कॉलम है वो भी आपको शो हो रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हुआ कि एक्सेल से हम किस तरीके से इंपोर्ट करा सकते हैं। अब हम होम पे जाते हैं और अपने दूसरे तरीके को देखेंगे जिसमें हम वेब से यानी इंटरनेट से किसी एक लिंक को अपने पास रखेंगे और वहां से डेटा को इंपोर्ट कराएंगे। तो है ना ये बड़ा इंटरेस्टिंग कि यार नेट से किस तरीके से डेटा इंपोर्ट हो सकता है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए इसके लिए सबसे पहले आपने क्लिक करना है गेट डेटा पे। उसके बाद देखिए वेब आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है जहां पे एक पृथ्वी जैसा साइन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब इस पे देखिए आपको एक पॉपअप ओपन होगा। अब ये आपसे पूछ रहा है यूआरएल। अब देखिए अगर आप कोई भी डेटा इंपोर्ट कराना चाहते हैं इंटरनेट से तो आपको एक लिंक देना पड़ेगा। अब देखिए मैंने अपने गूगल क्रोम में एक साइट खोल रखी है जिसमें मुझे 2019 वर्ल्ड कप का फाइनल मैच के सारा डेटाबेस दिया गया है। देखिए यहाँ पे किसने कितने रन मारे थे, यहाँ पे इंग्लैंड ने कितने मारे थे, न्यूजीलैंड ने कितने मारे थे, ये सब है। तो मैं क्या करूंगा, मैं ऊपर जाऊंगा और मैं इस पूरे लिंक को सेलेक्ट करूंगा और मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा, ठीक है। मैं राइट क्लिक करने के बाद इसे कॉपी कर लूंगा और यहाँ पे वापस लौट के आऊंगा और यहाँ पे मैं इसे राइट क्लिक करके पेस्ट कर दूंगा और इसके बाद मैं करता हूँ ओके। अब देखिए ये इसके बीच में एक कनेक्शन बनाएगा। अब देखिए ये थोड़ा सा इसमें टाइम लेगा क्योंकि इंटरनेट से आ रहा है, ये डिपेंड करता है कि आपकी स्पीड कितनी है। अब देखिए मैंने तो इसे कनेक्ट कर रखा है अपने मोबाइल से, तो यहाँ पे थोड़ी सी स्पीड स्लो है। अब देखिए यहाँ पे तमाम टेबलें आ चुकी है। अब मैं सेलेक्ट करता हूँ टेबल जीरो को, तो देखिए यहाँ पे क्या डेटा है। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो देखिए यहाँ पे न्यूजीलैंड के बैट्समैन का डेटा है। उसके बाद अगर मैं टेबल वन पे जाऊं तो देखिए यहाँ पे इंग्लैंड के बॉलरों ने कितने कितने विकेट लिए, कितने ओवर लिए, इस तरीके से देखिए यहाँ पे सारा डेटा अलग अलग टेबल में मेरे को दिखाई दे रहा है। मान लीजिए मैं अभी सिर्फ टेबल जीरो का डेटा लेना चाहता हूँ जहाँ पे न्यूजीलैंड के बैट्समैन का डेटा है। मैं इसे लोड पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए ये थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लेगा। जब ये टेबल इंपोर्ट हो जाएगी तो ये भी आपको यहाँ पे दिखाई देगी। देखिए यहाँ पे टेबल जीरो यहाँ पे लिखा आ गया है। अब देखिए तीसरी चीज हम मान लेते हैं कि बाई चांस आपके पास कोई भी डेटा नहीं है और आप उस डेटा को एंटर कराना चाहते हैं अपने आप से, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दे रखा है एंटर डेटा। अब देखिए मैं इस एंटर डेटा पे क्लिक करता हूँ। अब जब मैंने क्लिक करा तो ये देखिए आपको एक एक्सेल जैसा व्यू देगा जहां पे आप अपने कॉलम का नाम दे सकते हैं, टेबल का नाम दे सकते हैं और डेटा एंटर करा सकते हैं। तो मान लीजिए मैं एक कॉलम बनाता हूँ यहाँ पे सब कैटेगरी का, ओके, और मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक प्राइस का। अब देखिए मान लीजिए आपने दो कॉलम की हेडिंग दी और यहाँ पे आपके पास जो डेटा है वो आप कहीं से कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं। अब देखिए मैंने ये फाइल खोली, यहाँ पे मेरे पास कुछ डेटा है तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं क्या करता हूँ इसे कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो देखिए आप इस तरीके से भी इस डेटा को कर सकते हैं। अब देखिए ये बन गया है और यहाँ पे जो टेबल है उसका नाम आप कुछ भी दे सकते हैं। मान लीजिए मैं दे देता हूँ रेट लिस्ट, ओके, और मैंने इसे कर दिया लोड। अब देखिए इसने इसको भी इंपोर्ट कर लिया होगा। अब देखिए यहाँ पे एक टेबल आ गई रेट लिस्ट, और अगर मैं देखूँ तो इसमें देखिए दो कॉलम है और यहाँ पे देखिए पूरा डेटा भी दिखाएगा कि इस टेबल में क्या है। देखिए जो हमने कॉपी पेस्ट करा था वही डेटा यहाँ पे है। तो देखिए ये हो गया इंपोर्ट करना अलग-अलग तरीके से, यानी कि अलग-अलग डेटा सोर्स से अपने Power BI में।
अब बारी आती है स्टेप फोर की। स्टेप फोर में हम जानेंगे पावर क्वेरी एडिटर के बारे में। अब देखिए पावर क्वेरी एडिटर क्या करता है, ये आपके डेटा को क्लीन और ट्रांसफॉर्म करता है एक स्ट्रक्चरल डेटा में। कहने का मतलब यह है कि कभी-कभी हमारे डेटा में कुछ ऐसे कॉलम्स या रोज होते हैं जिनकी हमें जरूरत नहीं होती, तो उनको किस तरीके से हटाया जा सकता है वो Power BI क्वेरी एडिटर के थ्रू होता है। तो चलिए देखते हैं।
तो देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पावर क्वेरी एडिटर ओपन आखिरकार कैसे होता है Power BI desktop में। तो देखिए इसके दो तरीके हैं ओपन करने के। सबसे पहला ये कि आप यहाँ पे होम मेन्यू के अंदर देख रहे हैं ट्रांसफॉर्म डेटा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन आपको क्लिक करना है सबसे पहले ऑप्शन पे ट्रांसफॉर्म डेटा पे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ओपन हो जाती है पावर क्वेरी एडिटर की विंडो। तो देखिए ये पहला ऑप्शन है किस तरीके से आप इसे ओपन कर सकते हैं।
और अगर आपने कुछ इसमें चेंजेस किए हैं तो आप इसको यहाँ पे क्लोज एंड अप्लाई करके भी सेव कर सकते हैं। जैसे ही आप इसमें अप्लाई करेंगे तो जो भी आपने एक्शंस लिए होंगे वो सब सेव हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा तरीका हम देख लेते हैं। देखिए ये जो रेट लिस्ट है, सबसे पहले मैं इसे डिलीट कर देता हूँ सो that हम इसे दोबारा इंपोर्ट करते वक्त देखेंगे। जो दूसरा ऑप्शन होता है वो हमें मिलता है उस टाइम पे जब भी हम कोई टेबल इंपोर्ट करते हैं। देखिए मैं यहाँ एक्सेल पे जाता हूँ और मैं यहाँ डेस्कटॉप पे मेरे जो बिजनेस डेटा है इस वाली फाइल को सेलेक्ट करता हूँ। अब इनमें से मैं सिर्फ एक ही टेबल यहाँ पे लूँगा जो है रेट वाली। ओके, मैं इसे लेता हूँ और देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, लोड और ट्रांसफॉर्म डेटा। जब हम लोड करते हैं तो ये सीधा सीधा इंपोर्ट हो जाता है, लेकिन अगर हम ट्रांसफॉर्म डेटा पे क्लिक करेंगे तो भाई हमारी जो ये Power BI क्वेरी एडिटर है ये ओपन हो जाएगी। देखिए आपने देखा कि किस तरीके से यहाँ पे ओपन हो गई है। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि पावर क्वेरी एडिटर में हम अपनी टेबल को, अपने डेटा को क्लीन करते हैं और उसको अच्छा बनाते हैं, जिससे कि जो फालतू के कॉलम है वो हम पे ना रहे, या कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं, रो हो गई या कोई फालतू का कॉलम है उसे हम हटा दें। तो देखिए ऐसा नहीं कि सिर्फ यही चीज़ें, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। आप देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इस पहले बटन पे जो आप क्लिक करेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा और जो भी आपने एक्शन लिए होंगे वो अप्लाई हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे वही सब आपको ऑप्शन मिलते हैं जिससे आप इंपोर्ट करा सकते हैं डेटा को। और यहाँ पे देखिए जैसा हम एक्सेल में करते हैं टेक्स्ट टू कॉलम से डिवाइड कर देते हैं अलग-अलग कॉलम में, उसी तरीके से यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं हमें डुप्लीकेट डिलीट करने के लिए, रोज को रखने के लिए। अब देखिए यहाँ पे चूज कॉलम है। अब चूज कॉलम में ये होता है कि आप किसी एक पर्टिकुलर कॉलम को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो देखिए यहाँ बहुत सारे कॉलम हैं। मान लीजिए आपके पास 100 कॉलम, तो आप किसी पर्टिकुलर कॉलम में जाना चाहते हैं तो हम यहाँ ओके करेंगे और इस तरीके से हमें यहाँ पे दिखाई देगा। और अगर मुझे सारे देखने हैं तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, सेलेक्ट ऑल पे, और मैं ओके कर दूंगा। रिमूव कॉलम में होता है कि अगर आपको किसी पर्टिकुलर कॉलम को डिलीट करना है तो आप इसको कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि कंट्री है, अब कंट्री सब में इंडिया है तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर ये ना भी हो तो भी मेरा काम चल जाएगा। तो देखिए मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, रिमूव कॉलम पे जाके रिमूव कॉलम पे क्लिक करता हूँ तो देखिए ये हट गया। तो ये होता है रिमूव कॉलम, इसके माध्यम से आप किसी भी कॉलम को रिमूव कर सकते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे लिखा है use first row as headers. ये जो टेबल आप देख रहे हैं इसमें जो ये पहला दिख रहा है यहाँ पे, ये हेडर होना चाहिए, लेकिन ये हेडर नहीं बन के आया है। तो हम क्या करेंगे, use first row as header, यानी कि जो मेरा ये पहला रो है इसे हेडर बना दीजिए। मैंने इस पे देखिए क्लिक करा, अब देखिए हेडिंग पे कैटेगरी, सब कैटेगरी ये सब लिखा आ गया है। और अब मान लीजिए कि आपको कुछ रोज डिलीट करने हैं, जैसे कि देखिए यहाँ पे सब कैटेगरी दे रखी है और one B H K, two B H K, three B H K, four B H K ये तो ठीक है, लेकिन जो ये अदर है और ये एन ए है, अगर मेरे को डिलीट करने हैं तो मैं क्या करूंगा, रिमूव रो पे जाऊंगा और रिमूव टॉप रो पे सेलेक्ट करूंगा। अब देखिए इसके माध्यम से मैं टॉप की रो रिमूव कर सकता हूं। अब मेरे को कितनी डिलीट करनी है, मेरे को दो डिलीट करनी है क्योंकि यहाँ पे अदर अदर लिखा है। मैंने ओके करा और अब देखिए ये यहाँ से हट गया। अब इसी तरीके से मेरे को अगर बॉटम की हटानी है, देखिए जो एन ए वाली है, तो मैं रिमूव बॉटम पे जाऊंगा। तो मैं यहाँ पे दो क्लिक कर रहा हूँ क्योंकि यही ऐसे रो हैं जिनकी मेरे को जरूरत नहीं है। मैंने कहा ओके। तो देखिए जो जो आप यहाँ पे एक्शन कर रहे हैं, देखिए हमने यहाँ पे रिमूव करा top rows, bottom rows, change करा हमने, उसी तरीके से रिमूव करें हमने कॉलम, तो वो सारे एक्शन यहाँ पे सेव होते हैं। अगर आपको उसको कैंसिल करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो स्टेप अंडू हो जाएगा और आपका डेटा वहां पे आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप इन सभी का यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे मिलता है स्प्लिट कॉलम और इसके अंदर मिलते हैं बहुत सारे ऑप्शन। ये एक्सेल से भी एडवांस है। यहाँ पे आप लोअर केस से अपर केस और अपर केस से लोअर केस में भी स्प्लिट कर सकते हैं। और स्पेशल है कि डिजिट से नॉन डिजिट और नॉन डिजिट से डिजिट भी आप कर सकते हैं। कितने कैरेक्टर के हिसाब से आपको करना है आप वो भी कर सकते हैं। आपको स्पेस से करना है, कॉमा से करना है, हाइफन से करना है, सारी चीज यहाँ पे अवेलेबल होती है। ग्रुप बाय की मदद से एक जैसे रो को आप एक साथ ला सकते हैं। मर्ज क्वेरी और अपेंड क्वेरी की मदद से आप किन्हीं भी दो या दो से ज्यादा टेबल को मर्ज करा सकते हैं। अब जो भी आपने एक्शंस लिए हैं अगर आप उनको सेव करना चाहते हैं और इसको क्लोज करना चाहते हैं तो आप क्लोज एंड अप्लाई पे क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा, ये क्लोज हो जाएगी स्क्रीन और जितने भी एक्शन थे वो सेव हो जाएंगे और यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे एक रेट लिस्ट बन के भी टेबल आ जाएगी। देखिए यहाँ पे रेट बन के आ गई। अब अगर मैं यहाँ पे जाऊं तो देखिए आपको डेटा व्यू में मैं दिखाता हूं कि जो भी मैंने चेंजेस करे थे वो आ गए हैं यहाँ पे।
अब स्टेप फाइव पे हम बात करेंगे कि इसमें कुछ फॉर्मूलेज अगर हमें डालने हैं तो हम किसकी मदद से डाल पाएंगे। तो देखिए दो तरीके से हम फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं, एक होता है कैलकुलेटेड कॉलम और होता है कैलकुलेटेड मेजर। अब देखिए कैलकुलेटेड कॉलम हम तब यूज करते हैं जब हमें पूरे कॉलम में रो वाइज डेटा चाहिए होता है, यानी कि हर एक रो में डेटा आए। और कैलकुलेटेड मेजर हम यूज करते हैं जब हमें एक स्केलर वैल्यू चाहिए होती है, यानी कि सिर्फ एक वैल्यू चाहिए होती है, पूरे रो में डेटा नहीं चाहिए होता है। इसका फायदा ये होता है कि एक तो ये स्पेस नहीं लेता और ये आपको दिखाई नहीं देता है। ये सिर्फ आपको जब आप किसी विजुअल के थ्रू इसको डालेंगे तभी आपको दिखाई देगा, आपकी टेबल में ये एक कॉलम की तरह आपको नहीं दिखाई देता।
तो देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो ये दो ऑप्शन होते हैं कैलकुलेटेड कॉलम और कैलकुलेटेड मेजर, ये हमें कहाँ मिलते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो कैलकुलेटेड कॉलम और कैलकुलेटेड मेजर है इन्हीं को हम न्यू कॉलम और न्यू मेजर भी कहते हैं। अब देखिए होम टैब के अंदर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको न्यू मेजर दिखाई दे रहा है और क्विक मेजर दिखाई दे रहा है, लेकिन जो न्यू कॉलम है वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप स्पेशली जब यूज़ करें तो आप मॉडलिंग टैब के अंदर आए, यहाँ आपको चार प्रकार के ऑप्शन दिखेंगे, न्यू मेजर यानी कैलकुलेटेड मेजर, क्विक मेजर क्या होता है कि जो भी हम न्यू मेजर क्रिएट करते हैं उसको हम यूज कर सकते हैं क्विक मेजर में, जो कि फास्ट काम करता है। अब न्यू कॉलम होता है कैलकुलेटेड कॉलम और न्यू जो टेबल होता है इसको हम तब यूज करते हैं जब हम डेक्स एक्सप्रेशन के साथ कोई नई टेबल क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे, न्यू मेजर और न्यू कॉलम। अब जैसे कि आप जानते हैं कि न्यू कॉलम मतलब कि कैलकुलेटेड कॉलम यूज होता है जब आप किसी एक कॉलम के अंदर हर एक रो के अंदर डेटा लाना चाहते हैं तब इसका यूज होता है। तो देखिए इसको किस सिचुएशन में यूज करना है वो जानते हैं। देखिए मैं यहाँ पे एक रियल स्टेट की टेबल खोल देता हूँ और यहाँ पे आपको डेटा दिखाता हूँ। अब सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे मेरे पास क्वांटिटी और प्राइस है कि इस साल में इतनी क्वांटिटी मेरी बिकी है और इस साल जब बिकी थी तो उसका प्राइस कितना था। तो अगर मैं क्वांटिटी और प्राइस को मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पे रेवेन्यू आ जाएगा, क्योंकि ये एक पर यूनिट का प्राइस है। ओके, तो अब देखिए मेरे को one B H K, two B H K, three B H K, four B H K, इन चारों रो में मेरे को डेटा चाहिए। तो अब यहाँ पे यूज आएगा कैलकुलेटेड कॉलम का, क्योंकि वो रो वाइज मुझे डेटा देता है। अब देखिए इसमें और एक्सेल के फॉर्मूलाज में ज्यादा अंतर नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे लिखने का तरीका थोड़ा सा अलग है, कॉलम नेम देने की भी सुविधा मिलती है। तो देखिए मैं न्यू कॉलम पे क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पे मेरे को लिखने का ये स्पेस दे देगा। अब यहाँ पे आप इसको हटा लीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेवेन्यू इन 2018, फिर आप इक्वल टू डालेंगे। इसके बाद आप फॉर्मूला लिखना शुरू करेंगे। तो देखिए मैंने आपको कहा था कि क्वांटिटी और प्राइस को मैं मल्टीप्लाई करूंगा, तो अभी मैं 2018 के लिए कर रहा हूं, तो 2018 में जितनी क्वांटिटी थी मैं उस कॉलम को यहाँ पे लिखूंगा। तो देखिए आपको सिंपल लिखना है क्वांटिटी, ठीक है। तो ये बता देगा आपको कि इस टेबल में ये क्वांटिटी 2018 की है, वो आपको कॉलम दे देगा। तो आप इस पर डबल क्लिक करेंगे, इसके बाद आप मल्टीप्लाई का साइन रखेंगे और इनटू कराएंगे प्राइस 2018 को। तो मैं प्राइस लिखता हूँ, देखिए इसने बता दिया कि 2018 का कॉलम आपके पास है और 2019 का, लेकिन हमें 2018 चाहिए, मैं डबल क्लिक करूंगा then enter. अब देखिए रेवेन्यू हमने जितना जनरेट करा है 2018 में वो इसके मल्टीप्लीकेशन से आ गया है। एक बार फिर से इस फॉर्मूले को देखते हैं और 2019 का भी कैलकुलेट करते हैं। तो मैं करता हूँ न्यू कॉलम और यहाँ पे देखिए हम क्या लिखेंगे इस बार, हम लिखेंगे कि जितना भी रेवेन्यू है इन 2019, ओके। अब हम क्वांटिटी लिखेंगे तो यहाँ पे 2019 की लेंगे और इनटू करके जो प्राइस है वो भी 2019 का लेंगे और मारेंगे एंटर। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे भी डेटा आ गया, तो क्वांटिटी, प्राइस और रेवेन्यू तीनों चीज हमारे पास आ चुकी है। तो ये होता है न्यू कॉलम को यूज करने का तरीका। अब देखिए अब मुझे मान लीजिए इस रेवेन्यू का सम चाहिए, यानी कि जो ये टोटल है इसका सम कितना आ रहा है, और वो मुझे सिर्फ एक ही चाहिए। अब देखिए मान लीजिए किसी भी चीज़ का आपको सम चाहिए तो ऑब्वियस बात है कि वहाँ पे 10 रो हो, 20 रो है, 100 रो हो, उनका एक ही मेरे को सम होके चाहिए, मतलब मल्टीप्लाई ना हो जाए वो कॉलम। तो वहाँ पे न्यू मेजर का यूज आता है। तो मैं न्यू मेजर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ टोटल रेवेन्यू 2019, ठीक है, और मैं इक्वल टू देता हूँ। फिर यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखता हूँ कि मुझे सम कराना है, ओके, ब्रैकेट ओपन जैसे हम एक्सेल में करते हैं, और यहाँ पे सिंपली कॉलम का नेम देना है। तो मैं लिख देता हूँ रेवेन्यू किसका, देखिए इसने सारे रेवेन्यू दे दिए जो भी जिस टेबल में है। तो मुझे रियल एस्टेट में जितना रेवेन्यू था 2019 का वो रखना है, ब्रैकेट बंद और एंटर। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था जो न्यू मेजर होता है वो आपको दिखाई नहीं देता है। तो देखिए यहाँ पे कोई भी नया कॉलम अलग से क्रिएट नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो देखिए ये एक कैलकुलेटर साइन बन के आ जाता है और ये है टोटल रेवेन्यू। अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको विजुअलाइजेशन का यूज बता देता हूँ। यहाँ पे ये मैंने यहाँ पे ले लिया एक विजुअल और यहाँ पे मैंने इस वाले को रख दिया जिसको मैंने कैलकुलेट करा था। तो ये बता रहा है कि 11 बिलियन उन सब का टोटल आ रहा है, 11 बिलियन का हमने रेवेन्यू जनरेट करा है। तो इस तरीके से हम कैलकुलेटेड कॉलम और कैलकुलेटेड मेजर का यूज करते हैं।
इस टाइम पे हम बात करेंगे किस तरीके से हम विजुअल इंसर्ट कर सकते हैं, जो कि हमारे इस Power BI का मेन टॉपिकों में से एक है।
तो अब देखिए अगर हमें विजुअल ऐड करने हैं तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये विजुअल हमें मिलते कहाँ हैं।
तो देखिए ये सारे विजुअल्स हैं यहाँ पे। अब आप देखेंगे ये है चार्ट वाला और चार्ट के डिफरेंट डिफरेंट तरीके के विजुअल्स हैं। उसी तरीके से अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये स्टैक्ड एरिया चार्ट है, ये देखिए लाइन चार्ट और इसमें स्टैक्ड कॉलम चार्ट एक साथ मिलता है। Then ये है आपका फनल चार्ट और ये है पाइनट और डोनट चार्ट। फिर यहाँ पे आए तो यहाँ पे देखेंगे ट्री मैप और यहाँ पे देखिए ये मैप है जब आप किसी कंट्री किसी स्टेट को दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे है आपका गॉज चार्ट और ये वाला है आपका कार्ड और यहाँ पे है टेबल और स्लाइसर की। अब देखिए इन्हीं विजुअल के अलावा अगर आप कुछ विजुअल ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कि आप इंपोर्ट कर सकते हैं ऐप स्टोर से, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट की एक खुद की मार्केट प्लेस है जहाँ से आप किसी भी तरीके के विजुअल को ले सकते हैं और ऑलमोस्ट वहाँ पे सारे विजुअल फ्री ही रहते हैं। इंपोर्ट फ्रॉम फाइल है, यानी कि आपने अगर कोई ऑलरेडी अपने डेस्कटॉप में सेव कर रखा है कोई विजुअल तो आप उसे भी यहाँ पे ला सकते हैं। Then आप विजुअल को अगर रिमूव करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और रिस्टोर डिफॉल्ट विजुअल, यानी कि अगर आपने किसी भी तरीके का चेंज लाया है और आप उसको रिस्टोर करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो देखिए सारे विजुअल तो हम यहाँ पे नहीं पढ़ सकते, लेकिन कुछ विजुअल के साथ हम सिंपल सी एक रिपोर्ट बनाना सीखते हैं। तो देखिए जो भी मेरा ये डेटा है इन टेबलों में 2018 और 2019 का डेटा है, तो मैं ये कंपैरिजन करूंगा कि 2018 और 2019 में कितना कितना था। तो उसके लिए देखिए हम जो यूज़ करने वाले हैं वो है हमारा क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट, क्योंकि इसमें हमें दो कैटेगरी का दिख जाता है। तो देखिए आपने किसी भी विजुअल पे क्लिक करना है तो वो विजुअल आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। आप यहाँ से कोने से इसे पकड़ के छोटा या बड़ा कर सकते हैं अपने रिपोर्ट के हिसाब से, जिस तरीके का आपको अच्छा लगता है, ठीक है। इसके बाद देखिए आप किसी भी रिपोर्ट पे जाएंगे और उसमें कोई भी नंबर और एक टेक्स्ट वाला कॉलम यूज कर लेंगे जो कि हमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में दिखता है। अब देखिए मैं यहाँ पे फिलहाल करता हूँ 2018 और 2019 में जितना भी रेवेन्यू हुआ था वो मुझे यहाँ पे दिखाई दे, तो मैं 2018 पे रेवेन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ और 2019 को, ठीक है। तो ये क्लिक हो गए। अब देखिए मेरा 2018 पहले आ रहा है, लेकिन कायदे से लेटेस्ट में 2019 है, तो 2019 ऊपर आना चाहिए। तो देखिए आप जो यहाँ पे देख रहे हैं 2018 2019, आप इसका ऑर्डर चेंज कर देंगे। मैंने 2019 को पकड़ के ऊपर कर दिया, ठीक है। अब देखिए जो ये रेवेन्यू आपको दिखाई दे रहा है इसमें यह भी पता चलना चाहिए कि one B H K, two B H K कौन सा है, तो मैं यहाँ पे जो उसकी सब कैटेगरी थी वो भी इंसर्ट करा देता हूँ। तो देखिए अभी मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि four B H K, three B H K, one B H K और टू बी एच के का ये सारा 2018 से 2019 तक का डेटा है। आप इसको देख सकते हैं ये किस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब देखिए बहुत सारी चीजें इसमें हौच-पौच सी दिखाई दे रही हैं आपको, ठीक है। अगर आप इन सबको चेंजेस करना चाहते हैं तो आप फॉर्मेट टैब में जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आएंगे जिससे भी आप चेंजेस ला सकते हैं। देखिए सबसे पहले अगर आपको ये बहुत छोटा दिखाई दे रहा है तो आप फोकस मोड पे क्लिक करेंगे तो ये आपको पूरा बड़ा फुल फ्लैश में दिखाई देगा और उसके बाद हम बैक टू रिपोर्ट करेंगे तो ये फिर से उतना ही साइज ले लेगा जितना हमने इसका एक्चुअल में रखा था, ठीक है। तो मैं इसको फोकस मोड में कर देता हूँ। तो देखिए मैं इसकी फॉर्मेटिंग आपको सिखा रहा हूँ, ऑलमोस्ट सभी विजुअल की फॉर्मेटिंग एक जैसी होती है।
जर्नल में देखिए क्या होता है कि ये कितने स्पेस से राइट लेगा और कितना स्पेस लेफ्ट से लेगा, कितना ऊपर से लेगा, कितना नीचे से लेगा, इस तरीके की चीज़ें हमें जर्नल में देखने को मिलती है। तो आप इसमें पोजीशन पे नंबर चेंज करके इसे चेंजेस ला सकते हैं। अब देखिए जो आपको दिख रहा है कि ये ब्लू वाला 2019 है और डार्क ब्लू वाला 2018 है। अगर आप ये हटाना चाहते हैं तो आप लेजेंड को ऑफ कर देंगे। देखिए यहाँ से ये हट गया। उसके बाद देखिए एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अब एक्स एक्सिस में सब कैटेगरी बता रहा है और वाई एक्सिस में बता रहा है कि रेवेन्यू है 2019 और 2010 का। मैं एक्स एक्सिस में जाता हूं और यहाँ पे देखिए मेरे को जो भी इसका कलर है, इसका साइज है, इसका फॉन्ट है, वो अगर मुझे चेंज करना है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। देखिए इसका कलर अभी ग्रे सा है तो मैं इसे डार्क ब्लैक कर देता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे कि डार्क ब्लैक हो गया है। इसके बाद देखिए जो टेक्स्ट साइज है इसको मैं चेंज करता हूँ 11 करता हूँ, तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा हो गया है, ठीक है। इस तरीके से अगर आपको फॉन्ट भी यहाँ से चेंज करना है तो आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। अब मैं बात करूँ जो टाइटल है, देखिए ये टाइटल है सब कैटेगरी, अगर आप इसको हटाना चाहते हैं तो आप इसे हटा सकते हैं। देखिए यहाँ से सब कैटेगरी आपका हट चुका है। इसी तरीके से वाई एक्सेस पे चलते हैं और वाई एक्सेस में सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस टाइटल को हटा देते हैं जो 2019-20 दे रहा है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ ऊपर चलते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा इसका साइज बढ़ा देते हैं, ये हम 10 कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हम ब्लैक कलर सेलेक्ट करते हैं तो ये देखिए डार्क ब्लैक हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि ये 1.5 बिलियन 2.5 बिलियन भी हमें ना दिखे तो हम क्या कर सकते हैं, इसे ऑफ कर सकते हैं। तो ऑफ करते वक्त ये हट जाएगा, ठीक है। फिर हम नीचे चलते हैं और देखिए यहाँ पे है डेटा लेबल्स। अभी देखिए हमें पता नहीं चल रहा कि किसका कितना लेबल है, यानी कि कितनी अमाउंट है, तो हम इसको ऑन कर देंगे डेटा लेबल को। तो देखिए अब हमको दिखाई दे रहा है 3 बिलियन, 2.8 बिलियन, और ये बहुत छोटा अगर आपको लग रहा है तो आप इसका कलर और इसका साइज भी चेंज कर सकते हैं। मैं इसे कर देता हूँ 12, तो देखिए अब ये ज़्यादा बड़ा दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। और भी यहाँ पे तरीके हैं, जैसे आपको बॉर्डर देना है तो आप बॉर्डर को ऑन कर लीजिए। टाइटल अगर आप देना चाहते हैं अपनी मर्जी से या टाइटल आप ऑफ करना चाहते हैं तो देखिए आप हटा भी सकते हैं, लेकिन मैं टाइटल ऑन करता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये रियल एस्टेट की, इससे पता चले कि ये रियल एस्टेट का है, ठीक है। और इसका हम करते हैं, इसका जो अलाइनमेंट है वो पहले सेंटर आ जाए, उसका जो साइज है वो 18 हो जाए, ठीक है। ये देखिए हमने कर दिया और यहाँ पे हमारा एक चार्ट बन गया। हमें पता चल रहा है कि रियल एस्टेट में 2019 में और 2018 में कितना कितना हमने रेवेन्यू जनरेट करा था। तो अब ऐसे मैं अगर थोड़ा सा छोटा कर दूं तो देखिए ये इस तरीके का कुछ मुझे दिखाई देगा। अब देखिए, अब मान लीजिए कि मैं यही चीज़ फूड और मोबाइल के साथ करना चाहता हूं। तो देखिए जब आप एक बना लेंगे तो आप उसी को सेलेक्ट करके कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we करके पेस्ट। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से तीन क्रिएट कर लिए, ठीक है। मैं ये देखिए यहाँ पे मैंने तीन क्रिएट कर लिए हैं। अब देखिए पहला रियल एस्टेट का था, लेकिन दूसरे में अब मैं चाहता हूं कि मोबाइल का दिखे, तो मैं दूसरे को सेलेक्ट करूंगा। अब देखिए रियल एस्टेट में जो भी सेलेक्ट था मैं उसे अनचेक कर देता हूं, जिससे कि हर कोई कॉलम यहां से हट जाए। अब मैं चलता हूं मोबाइल में।
मोबाइल में मैं सेलेक्ट करता हूँ, एक तो सबसे पहले मेरी जो कैटेगरी है यानी कि मोबाइल, उसके बाद रेवेन्यू 2018 और 19 का, ठीक है। अब देखिए ये यहाँ पे आ गया है। अब ये दिखाई दे रहा है कि देखिए इस, इस मोबाइल ने इतना इतना धंधा करा था। अब ऊपर अभी भी ये रियल स्टेट दिखाई दे रहा है, तो हम उसको सेलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट पे जाएंगे और जो आपका टाइटल है इस टाइटल पे जाके इसे चेंज कर देंगे, लिख देंगे यहाँ पे मोबाइल, ठीक है। अब एक और चीज़ है कि देखिए ये सेम सेम सा लग रहा है, अगर आप इनका कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप डेटा कलर में जाएंगे और देखिए यहाँ से ये जो 2019 का है इसका कलर मान लीजिए आप करते हैं लाइट ऑरेंज, ठीक है, और जो रेवेन्यू 2018 में इसका आप कर देते हैं डार्क ऑरेंज। तो देखिए इसका भी कलर चेंज हो गया और उसने हमें बता दिया है कि किस में कितना धंधा हुआ है। सेम चीज़ हम थर्ड के लिए भी करते हैं, हम थर्ड में जाते हैं और यहाँ पे जो ये रियल स्टेट का डला हुआ था इस रियल स्टेट वाले को हम पहले अनचेक कर देते हैं। उसके बाद मैं फूड में जाता हूँ और आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। देखिए जो प्रोडक्ट है उसको आप एक्सिस में डाल देंगे और जो 2019 है उसको आप वैल्यू में डाल देंगे। इसके बाद 2018 को भी आप वैल्यू में डाल देंगे तो यहाँ पे आपके पास ये आ जाएगा इस तरीके से। अभी देखिए ये सबका वन वन दे रहा है क्योंकि ये काउंट है। आप इस वाले एरो पे क्लिक करेंगे और सम पे क्लिक कर देंगे। इसी तरीके से आप 2018 के लिए भी सम पे क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पे आ गया है। अब आपको इसकी फॉर्मेटिंग करनी है तो सबसे पहले आप जाएंगे टाइटल में और टाइटल में आप यहाँ पे लिख देंगे फूड, क्योंकि हमने ये फूड टेबल से लिया है। इसके बाद अगर आप डेटा कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप देखिए यहाँ से कर सकते हैं। मैं ले लेता हूँ लाइट पिंक और यहाँ पे डार्क पिंक। तो देखिए इस तरीके से आपका फूड, रियल एस्टेट और मोबाइल का ये बन गया है। और देखिए अगर आप इसको हटाएंगे तो देखिए ये बहुत अच्छा लग रहा है दिखने में, ठीक है। अगर आप सभी का सम दिखाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, विजुअल में जाएंगे और देखिए ये आता है कार्ड, इस कार्ड को आप ले लेंगे। आप कार्ड को छोटा करिए और अब देखिए मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं लेटेस्ट 2019 का जो ओवरऑल सम है मैं वो दिखाना चाहता हूँ इन तीन टेबल्स के लिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं जाऊँगा रियल स्टेट वाले पे। तो देखिए रियल स्टेट मेरा नीचे है, मैं रियल स्टेट पे गया और मैंने यहाँ से रेवेन्यू सेलेक्ट करा 2019 का। अब देखिए इसने मेरे को बताया कि ये रेवेन्यू है 2019 का, ओके, ये बिलियन में है। इसके बाद देखिए अगर मैं चाहता हूँ इसमें कुछ चेंजेस करना, जैसे कि रेवेन्यू 2019 है तो मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ रियल स्टेट 2019, ओके, ये देखिए तो यहाँ पे आ जाएगा रियल स्टेट 2019। आप कैटेगरी के अंदर जाएंगे और कैटेगरी में आपने इसका कलर रख देना है जो भी आप चाहते हैं। मान लीजिए मैं डार्क रेड रखता हूँ उसे, तो देखिए डार्क रेड हो गया और उसका साइज मैं बड़ा कर देता हूँ एटलीस्ट 16। तो अब आपको साफ दिखाई दे रहा है कि 2019 है, ओके। और इसी तरीके से मैं इसके दो और क्रिएट कर देता हूँ जैसे हमने चार्ट के लिए क्रिएट करा था, ठीक है। एक मैंने यहाँ पे रख दिया और दूसरा मैं यहाँ पे रख देता हूँ। ये देखिए ये तीन हो गए। अब मैं सेकंड वाले को सेलेक्ट करता हूँ और सेकंड वाले में मैं 2019 रियल स्टेट की जगह मैं जाता हूँ मोबाइल पे और मोबाइल पे मैं सेलेक्ट करता हूँ रेवेन्यू 2019। तो ये मेरे को बता रहा है कि 646 मिलियन का यहाँ पे मैंने रेवेन्यू जनरेट करा था। तो इसको भी मैं चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मोबाइल 2019। फिर थर्ड में हम जाते हैं और थर्ड में भी चेंजेस कर सकते हैं।
फूड वाले को सेलेक्ट करके। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे फूड 2019 सेलेक्ट कर देना है। आपने सबसे पहले इसको अनचेक करना है और यहाँ पे सेलेक्ट करना है रेवेन्यू 2019 जो कि हमारा फूड का है। अब देखिए काउंट दे रहा है तो आपने यहाँ पे आना है और उसको सम कर देना है। Then आप फॉर्मेटिंग पे जाएंगे और आपने यहाँ पे सम ऑफ रेवेन्यू की जगह लिख देना है फूड 2019। तो ये देखिए अब हमारा ये तीनों कंप्लीट हो चुके हैं। ओके, अब देखिए इनके बीच में मैं एक इमेज डालने वाला हूँ, तो मैं इनको तीनों को सेलेक्ट कर रहा हूँ और कंट्रोल एक्स कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक रेक्टेंगल ऐड कर रहा हूँ। इसका थोड़ा सा मैं साइज चेंज करता हूँ, ये हो गया, और इसको मैंने यहाँ पे सेट करा। Then इसके ऊपर मैं कंट्रोल we करता हूँ और तीनों को पेस्ट कर देता हूँ। ये मैंने इसलिए करा कि ये इसके फ्रंट में आ जाए, ठीक है। और ये तीनों यहाँ पे आ गए, इनको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। देखिए अब अगर मुझे इसका चेंज करना है कलर, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा फिल पे और फिल पे मैं इसका कलर कोई सिलेक्ट कर लेता हूँ लाइट ऑरेंज, ठीक है। अब देखिए ये तीन आ गए हैं हमारे यहाँ पे। इसके बाद इसका थोड़ा सा साइज मैं बड़ा कर देता हूँ, ये दिखाई नहीं दे रहा। अब देखिए यहाँ पे हम कोई भी एक लोगो इमेज इंसर्ट करा सकते हैं। मैं इमेज पे जाता हूँ और देखिए यहाँ से मैंने एक इमेज सेलेक्ट करी और इस इमेज को मैं यहाँ पे रख देता हूँ एज ए लोगो। मान लीजिए मेरा एक लोगो काम करेगा, ठीक है, यहाँ पे हो गया। तो अब मैं अगर इसको दिखाऊँ बड़ा करके तो देखिए ये कितना बेहतरीन दिख रहा है। तो देखिए इस तरीके से आप फॉर्मेट कर सकते हैं अपने चार्ट्स की। एक चार्ट की अगर आपने फॉर्मेटिंग सीख ली है तो उसी तरीके से हर एक विजुअल की भी फॉर्मेटिंग होती है। स्टेप में हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम इस फाइल को सेव करके पब्लिश कर सकते हैं सर्वर पे, जिससे कि सभी लोग इसे देख पाएं। अच्छा देखिए, अपनी रिपोर्ट को पब्लिश करने के लिए आपको दो चीज़ों का ध्यान देना है। सबसे पहले कि क्या आपकी फाइल सेव है कि नहीं। देखिए मेरी फाइल यहाँ पे सेव है तो यहाँ पे Power BI tutorial लिखा आ रहा है। अगर फाइल सेव ना हो तो यहाँ पे अनटाइटल लिखा आता है। तो आपको सेव करने के लिए क्या करना है, आपने फाइल पे जाना है और सेव एस पे क्लिक करना है। अब सेव एस पे क्लिक करने के बाद आपको कहाँ पे सेव करनी है, मान लीजिए मैं डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ तो मैं डेस्कटॉप पे जाऊँगा और यहाँ पे लिख दूंगा जो भी मेरे को नाम लिखना है। मैं लिखता हूँ Power BI course video, ठीक है, और मैं सेव पे क्लिक करता हूँ। और देखिए यहाँ पे जो सेव एस टाइप है ये हमेशा पी बी आई एक्स होना चाहिए, पी बी आई टी नहीं, ओके। तो पी बी आई एक्स पे क्लिक करता हूँ और इसे सेव करता हूँ। तो देखिए यह जो Power BI tutorial था वो अब हो गया है Power BI course video, यानी कि ये फाइल अब सेव हो चुकी है। और देखिए दूसरी चीज़ ये है कि पब्लिश करने से पहले आपने अपने अकाउंट से यहाँ पे साइन इन करना है। देखिए इसके लिए आपको एक Power BI का अकाउंट चाहिए होगा। देखिए अगर आप ऑलरेडी यहाँ पे साइन इन हुए तो आपका नाम लिखा आएगा जो भी उस अकाउंट के साथ नाम एसोसिएट होगा, लेकिन अगर नहीं लिखा आ रहा है इसका मतलब कि आप साइन इन नहीं है। मैं साइन इन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी मांग रहा है, मैं ईमेल आईडी लिखता हूँ और साइन इन पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए ये वैलिड ईमेल आईडी है तो इसने ले ली है और ये पासवर्ड के लिए मांग रहा है। मैं पासवर्ड लिखता हूं और साइन इन पे क्लिक करता हूं। अब देखिए ये मेरा एक्सेप्ट हो गया है, यहाँ पे लिखा आ गया है ऐश रावत, जहां पे पहले लिखा था साइन इन। अब देखिए पब्लिश करने का इजी सा स्टेप, आप होम पे जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आप पब्लिश पे क्लिक करेंगे। अब देखिए जैसे ही आपने पब्लिश पे क्लिक करा है तो ये आपको दिखा रहा है कि जो आपका अकाउंट है उसमें जितने भी वर्क स्पेस होंगे वो ये आपको दिखा देगा। अब कौन से वर्क स्पेस पे आपको डालना है, मेरे पास यहाँ पे फिलहाल एक ही वर्क स्पेस है तो मैं इसको सिलेक्ट करके ओके कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे पब्लिश कर रहा है Power BI में, देखिए इसने लिख दिया है सक्सेस। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा वहां पे जाने के लिए, देखिए मैंने इस पर क्लिक करा तो ये सीधा ब्राउजर मांगेगा कि किस ब्राउजर से आप ओपन करना चाहते हैं। अब देखिए मैं ब्राउजर पे जाता हूँ तो देखिए ऑटोमेटिकली वहां पे जा रहा है और ये साइन इन मांगेगा यहाँ पे भी। अब मैं साइन इन करता हूँ और देखिए यहाँ पे मेरी ऑलरेडी अकाउंट बना आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और फिर मैं साइन इन पे करता हूँ पासवर्ड लिखने के बाद। तो देखिए जो power B I dot com मैंने आपको बताया था सर्वर वाला, वो स्क्रीन ये है। देखिए इसने वही वाला जो हमारी रिपोर्ट थी उसको यहाँ पे बता दिया है कि इस तरीके की रिपोर्ट है जो आपने शेयर करी है। तो ये होता है पूरा पब्लिश करने का तरीका।
आशा करता हूँ ये Power BI का पूरा ट्यूटोरियल आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और mybigguide यानी कि अभिमन्यु सर के जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनसे मेरी यही विनती है कि आप अगर मुझे भी सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पे टीच टू ईच चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अंत में मैं अभिमन्यु सर को एक बार फिर से thanks कहना चाहता हूं जिन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म में आने का मौका दिया। Thank you so much Abhimanyu sir.